हाई आपके साथ मैं हूँ सुर्भी शर्मा इंडिया टीवी यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं पशुपती पारस के घर के बाहर की तस्वीरे हैं जहां पर चिराग पास्वान के समर्थक पहुंचे हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं पशुपती पारस के खिलाप नारे लगा रहे हैं यानि यह लोजपा के ही कारे करता हैं लोग जनशक्ती पार्टी के ही कारे करता हैं लेकि प्रेस कांफरेंस होगी लेकिन अभी कुछ दर पहले पुलिस के जरी हमनों के सूचना दी गई है को प्रेस कांफरेंस के जरी होगी क defense क Hai लगा दी गए कोई पर चिला के समर्दकों के मिताविक और राजनिति दलों को लेकर जो कानून है उसके मिताविक यह और क्या के किया जा सकते है ताकिним परटी पर्टनIE पर साथ 3 बजे आप पारस खुद पहुँचेंगे परशुपतिनात पारस पहुँचेंगे पटना कल वो राश्चोय परिसत की बैठक में हिस्सा लेंगे लेकिन कारणी में उन्हें बाहर कर दिया गया है तो ये किस तरह से पूरा समीकरन बैठेगा देखें अब इसी बात पर सबकी नजर होगी कि जो कल बैठक बुलाई गई है पारस खुट की तरफ से उसमें क्या कुछ होता है जो परशुपति पारस हैं तो पशुपति पारस जो अपसे कुछी देर बाद यानि तो पहर साड़े तीन बज़े पहुँचेंगे पटना कल राष्ट्रे परिशत की बैठक बुलाई गई है हलाकि इससे पहले वर्चुल बैठक बुलाई थी चिराख पासवान ने लज़ेपी की कारेकारणी की जिसमें 32 अदश शामिल हुए और इस मीटिंग में पारस को बाहर करने का फैसला किया गया आनंद परशुपति नाथ पारस ने निकाल दिया चिराख पासवान को हलाकि वो कह रहे थे कि जिराख चाहें तो साथ में काम कर सकते हैं लेकिन कारेकारणी की बैठक पे बाहर कर दिया गया है परशुपति पारस को तो अब कल राश्ट्रे परिशत की बैठक किस तरह होगी क्या कहता है समविधान इसके लिए जी देकि पकल उनकी राश्टी कारेकारणी की बैठक और उसके बाद राश्टी परिशत की बैठक होगी जिसमें जो भी अध्यक्स चुना जाएगा उसके नाम का अनुमोधन किया जाएगा हाला कि कारिकार्णी के सदस्यों के उपर है कि वो इसके पक्स में वोट करते हैं जाहिर तो अपर पसुपती पारस ने ये बैठक बुलाई है तो उनके समर्थक वहां मौझूद होगे चुनाव आयोग को जाय कि यही वजह कि जो भी बैठक की ती और पसुपती पारस ने अपनी बैठकों के मिनट्स को तयार रख रहे हैं लगातार जो जो भी उस बैठक में मौझूद रह रहे हैं उनका नाम और उनका सिगनेचर भी रहता कि अगर चुनाव आयोग में मामला जाता है तो चुनाव आयोग सारी डॉकमेंट्स मांगेगा सारे मिनेट्स मांगेगा सबके नाम फोन नंबर और सिगनेचर मांगेगा उसके चुनाव आयोग यह फैसला देगा कि असली लोजुपा कौन है और उसका अध्यक्स कौन है तो जाहित दोनों ही तरफ से अपनी पारस ने चिराग पासवान को निकाल दिया चिराग पासवान ने परशुपतिनाग पारस को निकाल दिया और जो कारेकारणी की बैठक हो इसमें चिराग के समर्थक आये ते राशन परिशत की बैठक में पारस के समर्थक आएंगे लेकिन इनके बीच दावा किसका जो थे वो वर्चुल तरीके से उनके साथ जुड़े और कई लोग फोन से जुड़े उधर पशुपती पारस का दावा है कि उनके पास अधिक संक्या है और देखे दोनों पक्ष आप टक्नीकी बातों पर जोर दे रहा है पारस गुट का ये कहना है कि चिराग पासवान का ज राष्टी अध्यक्ष थे तो इस नाते उनको हटा दिया गया दूसरी बात वो ये कह रहे है कि जब इनका चैन हुआ था राष्टी अध्यक्ष के पद पर तो वो कोई विधिवत चुनाव नहीं हुआ था कहीं भी कुछ लिखित नहीं है बस रामिलास पासवान थे उन्हो सकता है पार्टी के संविधान ये कहता है कि जब तक वो जिवित है वो राष्टी अध्यक्ष बना रहेगा या फिर उसकी मौत हो जाए या फिर वो खुद से त्याक पतर दे दे और ऐसी स्थिती में नस्नल एजुकेटिव की जो बैठक होगी उसमें ये तै होगा और उसम है जो कानून के विशेशग हैं जो समविधान के विशेशग हैं उनसे बातचीत कर रहे हैं और यह समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर हम इस आगे की लड़ाई को कैसे लड़ें कल जो बैठक होने वाली है उसको लेकर पशुपती पारस का पूरी तरह से आश्वस्थ ह उनका कहना है कि कल हम सब कुछ भिदेवत करेंगे यदि एक से ज़्यादा नौिनेशन होता है तो पिर चुना होगा यदि एक ही नौिनेशन रहेगा तो उस इसितिव में धिख्थी चुना जाएगा वो राष्टी अध्याक्श होगा बहुत बहुत धन्यवाद आरंध प्रकाश पांडे आपको और नितिश्य अंद्रापका इस तमाम जानकारी के लिए